नमस्कार दोस्तों, मौसम ताज़ा समाचार में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। बेमौसम हो रही लगातार ताबड़तोड़ मूसलाधार बारिश, ओलावृष्टि और आंधी झक्कड़ से किसान भाइयों की फसलें सूपड़ा साफ हो गई हैं। इस वीडियो में आपको एहसास होगा कि किसान भाई किस प्रकार से चिंतित हैं। दोस्तों, उनकी फसल का क्या हाल हो गया है, बिल्कुल विद लोकेशन के साथ आपको इस वीडियो में दोस्तों पूरी जानकारी मिलने वाली है। अब दोस्तों, आप सभी को पता है बेमौसम बारिश, ओलावृष्टि और तेज अंधड़ की वजह से किसान भाइयों की फसलें बर्बाद हो गई है, किसान भाई चिंतित हैं। तो दोस्तों, केंद्र सरकार के द्वारा अभी बड़ी राहत दी गई है। केंद्र सरकार बोली है रबी फसलों को नुकसान जरूर हुआ है, लेकिन अभी राज्यों की रिपोर्ट का इंतजार है। देश के कई इलाकों में बेमौसम बारिश ने किसानों की चिंता बढ़ा दी है। बारिश के अलावा पश्चिमी विक्षोभ की वजह से हुई ओलावृष्टि से गेहूं सहित रबी की फसलों को बहुत नुकसान हुआ है। हालांकि अभी राज्यों से रिपोर्ट मिलना बाकी है। कृषि राज्य मंत्री कैलाश चौधरी ने समाचार एजेंसी से कहा है कि राज्य सरकारें राज्य आपदा राहत कोष यानी कि एसडीआरएफ के तहत धन का उपयोग कर रही हैं। केंद्रीय मंत्री ने बताया है कि कुछ नुकसान जरूर हुआ है, हमें राज्य सरकारों से नुकसान के आकलन की रिपोर्ट नहीं मिली है। अगर राज्य सरकारें नुकसान का आकलन करने के बाद रिपोर्ट जमा करती हैं तो केंद्र सरकार राष्ट्रीय आपदा राहत कोष यानी कि एनडीआरएफ के तहत मुआवजा प्रदान करेगी। यानी कि राज्यों राज्यों के ऊपर डिपेंड है, राज्य सरकार अपने अपने जहां पर भूमि है उन किसान भाइयों का सर्वे कराए कितना नुकसान हुआ है कितना नहीं हुआ है। उसके बाद में दोस्तों अगर केंद्र को जो राज्य सरकारें हैं वो रिपोर्ट देंगी तो दोस्तों केंद्र सरकार और जो यहाँ पर एनडीआरएफ है इसके तहत दोस्तों मुआवजा देने वाली है। वहीं साथियों आपको बता दें कि भारत मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार पश्चिमी विक्षोभ की वजह से पिछले कुछ दिनों में देश के कई हिस्सों में बेमौसम बारिश और ओले गिरे हैं। इनसे सबसे अत्यधिक जो नुकसान हुआ है वैसे तो मध्य प्रदेश में हुआ है, लेकिन मध्य प्रदेश के साथ ही मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र और दिल्ली एनसीआर, दोस्तों ये ऐसे प्रदेश हैं जहां पर सबसे अत्यधिक किसान भाइयों को नुकसान हुआ है। वहीं साथ ही बता दें आईएमडी ने एक बयान में कहा है कि तेज हवा और ओलों से खड़ी फसलों को नुकसान हुआ है। खुले स्थान पर लोग और मवेशी घायल हो गए थे, क्योंकि दोस्तों कई जगह आसमानी बिजली गिरने की जो खबर है वो भी आई थी, जैसे कि छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार और राजस्थान से भी दोस्तों। साथियों बताते चलें आईएमडी ने अभी भी किसानों को पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी मध्य प्रदेश में फसलों की कटाई को स्थगित करने की सलाह दी थी। यदि पहले से ही कटाई हो चुकी है तो नुकसान से बचने के लिए सुरक्षित स्थानों पर स्टोर करने को मौसम विभाग के द्वारा कहा गया था। राजस्थान के किसानों को सलाह दी गई थी कि वो परिपक्व सरसों और चना की जल्द से जल्द कटाई कर सुरक्षित स्थान पर भंडारण कर लें। इसी तरह पूर्वी मध्य प्रदेश के किसानों को सरसों, चना और गेहूं की तत्काल कटाई कर सुरक्षित स्थान पर रखने को कहा गया था। महाराष्ट्र में किसानों से तुरंत गेहूं, दाल और अंगूर की फसल काटने को कहा गया था।
दोस्तों, देश का एकमात्र चैनल है जिस पर मौसम से जुड़ी बिल्कुल लेटेस्ट और सटीक जानकारी आप तक अपडेट करवाई जाती है, इसलिए चैनल को अभी ही सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें। साथियों, यहाँ पर आप देख सकते हैं किस प्रकार से ओलावृष्टि हुई है और गेहूं की जो खड़ी फसलें हैं वो दोस्तों लौट गई है। बारिश और ओलावृष्टि तो हुई है, साथ ही में दोस्तों तेज अंधड़ भी आया है जिसकी रफ्तार लगभग 40 से 50 किलोमीटर थी। ऐसे में दोस्तों जो खड़ी फसलें थी उनको बहुत नुकसान हुआ है। आप दोस्तों बिल्कुल मैं आपको एहसास करा रहा हूँ, चाहे आप किसी भी राज्य से देख रहे हो, यहाँ पर दोस्तों इस प्रकार की बारिश हुई है। दोस्तों, मौसम से जुड़ी सभी राज्यों की बिल्कुल लेटेस्ट और सटीक जानकारी पाने के लिए आप हमारे चैनल को अभी ही सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस जरूर कर लें। साथ ही आप किस राज्य से वीडियो देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में हमें अवश्य बता कर जाएं। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।